So finally guys Indian bikes driving 3D में आच चुका है हमारा क्रोकोडाइल और क्रोकोडाइल का चिटकोड क्या है आज के वीडियो में इसका चिटकोड मैं बता दूँगा लेकिन इसके साथ साथ और क्या क्या आया है सारी की सारी न्यू अपडेट में इस वाले वीडियो में बता आने वाला हूँ So guys अभी फिलहाल में रोहिद गेमिंग स्टूडियो की तरफ से एक पोस्ट किया गया था जिसमें 25 से ज़्यादा एनिमल्स थे और वहाँ पे रोहिद गेमिंग स्टूडियो ने पुछा था कि कौन से एनिमल्स को एड करना चाहोगे और वहाँ पे लोगों ने बोला था कि क्रोकोडाइल को एड किया जाए और गोरिला को भी एड किया जाए और बहुत सारे लोगों ने गोड्जिला, किंग कॉंग और काफी सारे एनिमल्स के नाम बताए थे इसलिए मैं आपसे फिर से पुछ रहा हूँ कि और कौन से एनिमल्स है जो आप एड करवाना चाहते हो जल्दी से मुझे कमेंट में उसका नाम बतातो जो भी एनिमल्स आपको एड करवाना हो आज की वीडियो में मैं वो वो चिटकोड बताने वाला हूँ जो एनिमल्स अल्रेडी एड कर दिये गये है जैसे कि क्रोपडाइल हो गया, घोरिला हो गया, एलिफंट हो गया, सारे के सारे एनिमल्स है जो कि add किये गये है उस सारे animals को मैं cheat code बता देता हूँ और कितने animals है जो कि आने वाली update में आ सकते है और इस update में कितने animals आ चुके है सारे के सारे cheat code मैं बताता हूँ अभी औरे बाबा इंड गाइस इंडियन बैट ड्राइविंग 3D में काफी सारी चीज़े है जिनके बहुत सारे चीट कोड़ से है और बहुत सारे लोगों को पता है नहीं कि ये वाले चीज इस गैम में है भी या नहीं तो आपको जिस भी चीज का चिट कोड चाहिए फटा फट से मुझे कमेंट में बताना तो मैं तुरंती आपको इस चीज का चिट कोड बता दूँगा न्यू अपडेट में और कौन सी न्यू कार आने वाली है या कौन सी SUV आने वाली है सब के सब मैं बता ही देता हूँ सबसे पहले इस वाली गाड़ी का नाम बता देता हूँ ये वाली जो दिख रही है इसका नाम है डिफेंडर और डिफेंडर का चीट कोड है वो है 0001 यानि कि तीन बार जीरो करने के बाद एक सो यहाँ पे हमने 0001 लगाया वैसे ही यहाँ पे चीट कोड की मदद से हमारे डिफेंडर सामने आ चुकी है आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैं क्रोकोडाइल के बीच में नहा रहा हूँ मतलब पूरे स्वीमिंग पूल में क्रोकोडाइल भरे हुए है और मैं आराम से ना के निकल चुका हूँ and और तो और गाइस पूरे रास्टे पे और हर चका मैंने क्रोकोडाइल लाके रखे तो इतने सारे क्रोकोडाइल्स मैं कैसे लाया so finally मैं आपको क्रोकोडाइल का चिट कोड़ बता ही देता हूँ लेकिन गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो तीन डालने से यहाँ पर आ जाएगा हमारा monster, spawn monster लिखा हुआ आ चुका है और यह वाला monster सीधा जाएगा हमारे गर के अंदर तो यहाँ पर सामने देख सकते हो कि हमारे गर के अंदर जाके यह monster बैठ चुका है अभी इसके बाद वाला cheat code बताता हूँ तो चार नमबर डालने से यहाँ पर आ जाएगा दूसरा monster और यह वाला monster भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है तो पांच डालने से यहाँ पर एक और monster आ जाता है और यह वाले monster हर cheat code हर बार डालने से अलग-अलग आते है जैसे 2 बार 5 डाला तो अलग-अलग आएँगे जैसे 2 बार 4 डाला तो अलग-अलग color के आएँगे monster तो इस तरह के से आएगा और यहाँ पर आख देक सकते हैं जैसे मैंने 4 डाला तो अलग सा आ गया एक और monster तो यहाँ पर 6 नमबर डालते ही हमारा elephant हमारे सामने आ चुका है and elephant तो काफी ज़्यादा beautiful लग रहा है अच्छा भी लग रहा है and यहाँ पे काफी सारे elephant मैं ला देता हूँ तो यहाँ पे 6 number डालते ही 6 number का chitcode लगाते ही यहाँ पे elephant आ चाता है and 7 number का chitcode डालने के बाद यहाँ पर हमारे सामने किटना पर वैन आ जाती है जिसको ओमनी भी बूलते है so यहाँ पे आप देख सकते हो किटना पर वैन हमारे सामने आ चुकी है and यह तो सबसे best गाड़ी है so finally guys मैंने जितने भी chitcode बता है वो आप try कर सकते हो and इससे आप मजे कर सकते हो अपनी game के अंदर जैसे यह वाला chitcode डालते ही यहाँ पर ट्रक आ चुका है 10 chitcode डालते ही यहाँ पर buffalo आ जाएगी 11 number का chitcode डालते ही हमारा male lion आ जाएगा and यहाँ पर हमारा 12 number का chitcode डालते ही आ जाएगी lion and यहाँ पर आप देख सकते हो 13 number का chitcode डालते ही यहाँ पर giraffe आ जाएगा जिराफ लाने के लिए आपको 13 number का chitcode डालना है तो यहाँ पर मैं काफी सारे जिराफ ला देता हूं and 14 number का chit mounts डालते ही हमारे सांदे आ जाता rhino यानि कि गैंडा लाने के लिए आपको 14 नंबर का चिटकोड डालना है और फाइनली सबसे बेश्ट वाला चिटकोड बताता हूं यह चिटकोड काफी ज़्यादा लोगों को पसंद है और सब को मैं बता देता हूं कि यह वाला चिटकोड किसी एनिमल्स का तो नहीं है बट इस वाले चिटकोड से डांसिंग गल आ जाती है सो 15 नंबर का चिटकोड डालती है यहाँ पे हमारे सामने डांसिंग गल आ चुकी है और यह वाली काफी इंटरस्टिंग चीज है सो फाइनली गाइस मैंने इंडियन बैक्स डाइविंग 3D में काफी सारे एनिमल्स के चिटकोड तो बता दिये हैं लेकिन सारे के सारे एनिमल्स के चिटकोड नहीं बताए सो हमारी गेम के अंदर बहुत ही जादा एनिमल्स है और मैंने सिर्फ कुछ अनिमल्स के चिटकोड बताई से तो चलो कुछ पुराने अनिमल्स के भी चिटकोड बता ही देता हूँ जैसे 600 करने पे आ जाता है डॉग जी हाँ गाइस तो कुट्टा लाने के लिए आपको 600 चिटकोड नंबर डालना पड़ता है जिससे हमारा हॉर्स आजाएगा पुराने वाला यहाँ पे 50 करने से हमारा वैलो सिपरिटर आजाएगा यानि की खोटा डाइनोसौर चिरेक्स डाइनोसौर यहाँ पे 52 करने से हमारा सपाинов डाइनोसौर एंडिसी के साथ साथ आप जैसे 53 करते हो तो यहां पे बैच नाम का यानि की ब्रैच नाम का डाइनोसूर आ जाता है So finally मैंने डाइनोसूर के भी जिट कोड़ बता दिये है और काफी सारे एनिमल्स के भी जिट कोड़ बता दिये है So guys अभी किस से इसका जिट कोड़ बाकी है मुझे कमेंट में जल्दी से बता दो क्योंकि मैं यहां पे आपको RJS टूल के अंदर जाके ड्राउन मोड करके दिखा रहा हूँ कि यहां पे आप देख सकते हो कितने जादा एनिमल्स हमने ला दिये है और काफी सारे एनिमल्स तो इनकी जगापे रहे भी नहीं चले गए तो यह हमारा हाउस है आप देख सकते हो काफी ज़्यादा ब्यूटिफूल हमारा हाउस लग रहा है यहां पे गैंडा, जीरा, फैंड काफी सारे अनिमल्स है जैसे एलिफंट, गोडा, लायन्स तो सारे के सारे अनिमल्स यहां पे आप देख सकते हो और कुछ अनिमल्स तो बिल्डिंग्स के अंदर ही चले गए है सुछ इतने ज्यादा अनिमल्स के मैंने चिटकोट बता दिये हैंड फटा फटसे मुझे कमेंट के अंदर बता दो कि कौन से ऐसा अनिमल्स है जिसको आप अड़ करवाना चाहते हो सो आज के वीडियो में सारे के सारे animals के तो चिट कोड नहीं बता पाया बैट मैंने काफी सारे animals के चिट कोड बता दिये हैं तो और भी जxit कोड़ आप जानना चाहते हो किस चीज का animal कौन से animal का चिट कोड जानना है जल्दी से comment में बता ओ ताकि अगले वीडियो में मैं और भी जदा एनिमल्स के चिट कोड़ आपको बता सकू और कौन कौन सी चीज आप इंडियन बाइक्स डाइविंग 3D में एड़ करवाना चाहते हो मुझे कमेंट में बता दो मिलते हैं कल के वीडियो में थब तक के लिए गुड़ बाइ